नमस्ते बच्चों। बच्चों, गर्मियों की छुट्टी में कहानी सुनने का एक अलग ही मज़ा होता है। तो आइए एक ऐसी ही चित्रकथा को देखेंगे तथा सुनेंगे भी। आज की इस चित्रकथा का नाम है घमंडी का सिर नीचा। एक जंगल था। उस जंगल में एक घमंडी हाथी रहता था। उसे अपनी ताकत पर बड़ा घमंड था। वह जंगल के सभी जानवरों को परेशान करता रहता था। लेकिन हाथी विशाल जानवर होने की वजह से छोटे जानवर कुछ भी नहीं कर पाते थे। जंगल से गुजरते वक्त हाथी को एक पेड़ की डाल पर चिड़िया का एक घोंसला दिखाई देता है। तब वह हाथी पेड़ की डाल तोड़कर चिड़िया का घोंसला गिराता है। तब वह चिड़िया भालू से हाथी की शिकायत करती है। तब जंगल के सभी जानवरों द्वारा हाथी को सबक सिखाने का निर्णय लिया जाता है। अब निर्णायक भालू हाथी से कहता है, जो पहाड़ की चोटी पर सबसे पहले पहुंच जाएगा वही राजा माना जाएगा। हाथी यह बात सुनकर बहुत खुश हो जाता है। वह सोचता है कि मैं बड़ा हाथी हूँ तो मैं ही जीत जाऊँगा और जंगल के सारे जानवर मेरा कहना मानेंगे। तब हाथी उस पहाड़ के पास जब पहुँच जाता है, तब अपने प्रतियोगी के रूप में चींटी को देखकर उसकी खिल्ली उड़ाता है, उस पर हंसता है। जब प्रतियोगिता की शुरुआत हो जाती है, तब चढ़ाई चढ़ते समय हाथी का दम फूलने लगता है, वह थक जाता है। इसी दौरान चींटी पहाड़ी पर सबसे पहले पहुंच जाती है और चींटी प्रतियोगिता जीत जाती है। इस वजह से हाथी का शर्म से सिर झुक जाता है। तो बच्चों, हमने इस चित्रकथा से क्या सीख ली कि कभी भी अपने आप पर हमें कभी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है। धन्यवाद बच्चों।